चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। टॉपिक है Liquid Crystals. अभी तक हम लोगों ने जो तीन मेजर फिजिकल स्टेट्स के बारे में पढ़ा है किसी मटेरियल की, वो है सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। लेकिन जब हम लोग थोड़ा अपना पुरानी बुक्स को अगर देखें तो एक हिंट दिया गया था नाइन्थ क्लास की बुक में, जब आपको स्टेट ऑफ मैटर बताया गया था सबसे पहले, तो वहाँ कहा गया there are five physical state of matter, solid, liquid, gas, then liquid crystal and then one more was there plasma. तो आपको थोड़ा आइडिया लग रहा होगा ये टर्म वहीं से लिया गया है। अब Liquid Crystals को हम बाकी डिफरेंस क्यों कर पा रहे हैं? सॉलिड हम देखते हैं, सॉलिड के अंदर जो मॉलिक्यूल्स हैं they are fixed at their position. Liquid molecules जो हैं वो रैंडम ऑर्डर में प्रेजेंट होते हैं और गैस के अंदर मॉलिक्यूल्स के बीच का स्पेस और ज्यादा इंक्रीज हो जाता है। तो अभी फिलहाल जो हम ये लिक्विड क्रिस्टल टर्म पढ़ रहे हैं, लिक्विड क्रिस्टल एक अलग से फिजिकल स्टेट हमने मानी जो सॉलिड और लिक्विड इन दोनों के बीच में लाई करती है। उसके अंदर कुछ प्रॉपर्टीज सॉलिड की भी होती हैं और कुछ प्रॉपर्टीज लिक्विड की भी होती हैं, यानी ये ना तो पूरी तरह से अपनी जगह पे फिक्स हैं, इनके मॉलिक्यूल अपनी जगह पे पूरी तरह से फिक्स नहीं है, ना ही उनके अंदर इतनी रैंडमनेस आई है जितनी कि लिक्विड के अंदर होता है। तो एक्चुअल में क्रिस्टलाइन सॉलिड और क्लियर लिक्विड, इसे हम आइसोट्रॉपिक लिक्विड भी बोलते हैं, लिक्विड और सॉलिड के बीच में जो एक हेजी लिक्विड टाइप का एक प्रॉपर्टी मिलती है उसे हम लिक्विड क्रिस्टल बोलते हैं। तो किसी भी मटेरियल को सबसे पहले 1870s में कुछ कंपाउंड थे जिन्हें उन्होंने हीट किया, तो वो सॉलिड से जब वो मेल्ट होना शुरू होते थे तो पहले एक हेजी लिक्विड के फॉर्म में कन्वर्ट होते थे, उसके बाद कुछ 5 और 10 डिग्री सेंटीग्रेड और ज्यादा टेम्परेचर राइज होता था तो वो बिल्कुल लिक्विड में कन्वर्ट हो जाते थे। तो उस टाइम पे कहा गया कि ये कुछ ऐसे कंपाउंड हैं जिनके टू मेल्टिंग पॉइंट्स हैं। पहला मेल्टिंग पॉइंट तो वो जब सॉलिड से वो एक गाढ़े से लिक्विड यानी हेजी लिक्विड में कन्वर्ट हुआ, और दूसरा मेल्टिंग पॉइंट वो जब वो लिक्विड हेजी लिक्विड जो है वो लिक्विड में पूरी तरह से कन्वर्ट हो गया। तो शुरुआत में तो एटीन, एटीन सेंचुरी में तो ये माना गया कि ये Liquid Crystals जो हैं ये दो मेल्टिंग पॉइंट रिप्रेजेंट करने वाले कंपाउंड्स हैं, लेकिन बाद में धीरे-धीरे करके इनका नाम लिक्विड क्रिस्टल कर दिया गया। लिक्विड क्रिस्टल जैसा अभी थोड़ा समझ पा रहे होंगे, सॉलिड था वो एक गाढ़े से लिक्विड में कन्वर्ट हुआ और उसके बाद वो फिर फर्दर लिक्विड के अंदर कन्वर्ट हो गया। अब ए, कोई भी मटेरियल है उसको जब हम हीट करेंगे तो वो लिक्विड क्रिस्टलाइन स्टेट में जाएगा ही, ठीक है। अब हो सकता है कि कोई ऐसा मटेरियल हो जो कुछ कम टाइम वेरिएशन पे, कम टाइम रेंज के लिए उस लिक्विड क्रिस्टलाइन स्टेट में रहता हो, लेकिन कुछ कंपाउंड ऐसे हो सकते हैं जो ज्यादा टाइम रेंज तक रहते हो। फॉर एग्जांपल अगर मैं एज्यूम करूँ कि आइस को अगर मैं फ्रीज करने जाता हूँ, यानी लिक्विड वाटर को आइस में कन्वर्ट करने जाता हूँ, तो पहले जब हम उसे ठंडा करना शुरू करते हैं, कई बार ऐसा होता है ना, हमें लग रहा है कि बर्फ जम गई है, पानी में बर्फ जम गई है, हम जाके देखते हैं वहाँ पे ऊपर से एक बर्फ की लेयर दिखाई देती है, लेकिन जैसे ही हम उसे थोड़ा सा पिन करते हैं तो अंदर से पूरा लिक्विड ही भरा मिलता है। तो एक तरह से मैं ये मान के चल सकता हूँ कि वहाँ पे जो लिक्विड है वो थोड़ा सा हेजी हुआ, लेकिन वो केवल कुछ डिग्री सेंटीग्रेड तक इस फॉर्म में मिलता है। तो वाटर का एग्जाम्पल हम आज एज लिक्विड क्रिस्टल नहीं लेने वाले हैं, क्योंकि वो काफी कम टेम्परेचर रेंज पे एक लिक्विड क्रिस्टलाइन स्टेट में रहता है। अब जिन कंपाउंड्स को आज एग्जाम्पल के फॉर्म में हम लोग पढ़ेंगे वो सब ऐसे कंपाउंड्स हैं जो ज्यादा टेम्परेचर रेंज के लिए, जैसे अभी एक एग्जाम्पल लिया था कंपाउंड का जो आपके सामने बना हुआ है, बेंजीन हेक्सा एन एल्कोनेट, ये 56 डिग्री सेंटीग्रेड पे लिक्विड क्रिस्टल स्टेट में आता है और 65 डिग्री सेंटीग्रेड पे लिक्विड स्टेट में चला जाता है। तो जो एग्जाम्पल अभी ले रहे थे तो उसके अकॉर्डिंग इसको हम as example of liquid crystal ले पाएँगे, क्योंकि ये अप्रोक्सीमेटली 10 डिग्री सेंटीग्रेड के रेंज में लिक्विड क्रिस्टलाइन स्टेट में रहता है, 56 से 65 तक। तो सीधा डेफिनेशन पे आते हैं। लिक्विड क्रिस्टल है distinct phase of matter observed between crystalline solid and isotropic liquid state. तो सॉलिड और लिक्विड के बीच की जो फेज है उसे हम लिक्विड क्रिस्टल स्टेट कह रहे हैं। अब Liquid Crystals का क्लासिफिकेशन होगा थर्मोट्रॉपिक और लायोट्रॉपिक। तो थर्मोट्रॉपिक और लायोट्रॉपिक को समझने के लिए मेरे पास दो शॉर्ट वीडियो हैं, उन्हें मैं प्ले करता हूं। पहले जो हम देख रहे हैं वो थर्मोट्रॉपिक लिक्विड क्रिस्टल से रिलेटेड है, आप थोड़ा एज्यूम करेंगे। तो लायोट्रॉपिक लिक्विड क्रिस्टल के अंदर आपने देखा ये पॉलीमर बॉल्स हम लोगों ने भी देखा होगा, छोटी छोटी सी प्लास्टिक की एक पन्नी में ये बॉल्स मिलती हैं और जब हम इन्हें अपने घर पे जाके पानी में भर के रख देते हैं तो वो स्वेल होके मोटी हो जाती हैं। तो यहाँ भी जो ये पॉलीमर बॉल्स जो अभी हम देख पा रहे थे जो थोड़ा बड़े साइज में हो गई थी, उनको अगर हम कंप्रेस करना चाहें तो कंप्रेस हो जा रही हैं, यानी अगर मैं उन्हें प्रेस करूँगा तो अपना स्फेरिकल जो शेप है उससे थोड़ा सा चेंज हो जाता है। ठीक है, जब हमने उन्हें जो स्टार्टिंग में पॉलीमर बॉल्स थी वो सॉलिड स्टेट में थी, उनको हमने लिक्विड के अंदर यानी किसी सॉल्वेंट के अंदर डाल के रखा तो वो लिक्विड क्रिस्टल स्टेट में कन्वर्ट हो गई। और अगर हम इसे बहुत ज्यादा लिक्विड के अंदर डाल के रख दें, यानी कई बार ऐसा होता था ना बचपन में हम सोचते थे कि एक गिलास पानी में डाला है तो इतनी बड़ी हो गई है, मैं तो इसे बहुत बड़ी पॉलीमर बॉल बना दूँगा, यानी बहुत बड़ा मैजिक बॉल बना दूँगा, तो एक बाल्टी में केवल एक या दो इस तरह की पॉलीमर बॉल्स डाल के छोड़ देते थे। तो जब हम काफ़ी टाइम के बाद आके देखते थे तो लगता था कि एक बहुत बड़ी, यानी करीब छह सात सेंटीमीटर की ये पॉलीमर बॉल्स बन चुकी है और अब मैं इसे बाहर निकालता हूँ। तो बाहर से देखने में तो लग रहा है कि ये पॉलीमर बॉल बन चुकी है, लेकिन जैसे ही आप उसे उठा के बाहर निकालने की कोशिश करते थे, वो एक साथ बर्स्ट होके उसी लिक्विड के अंदर या वाटर के अंदर मिक्स हो जाती थी। तो एक्चुअल में हो क्या रहा है, जब सबसे कम अमाउंट ऑफ़ सॉल्वेंट था, तब वो सॉलिड स्टेट में थी। जब अमाउंट ऑफ़ सॉल्वेंट बढ़ा तो लिक्विड क्रिस्टल स्टेट में हुई और जब बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ़ सॉल्वेंट आ गया तो वो लिक्विड स्टेट में आ गई। तो थर्मोट्रॉपिक Liquid Crystals के अंदर जो फ़ेज़ ट्रांजिशन हो रहा है that is on basis of change in temperature यहाँ जो होगा वो होगा चेंज इन टेम्परेचर से। टेम्परेचर चेंज किया तो पहले सॉलिड फिर और टेम्परेचर बढ़ाया लिक्विड क्रिस्टल और टेम्परेचर बढ़ाया लिक्विड स्टेट में आ जाएगा, ठीक है? या इसका अपोजिट करें, पहले लिक्विड में था टेम्परेचर कम किया लिक्विड क्रिस्टल और टेम्परेचर कम किया तो वो सॉलिड के अंदर आ गया। सेम ऐसे ही लायोट्रॉपिक लिक्विड क्रिस्टल का फॉर्मेशन होगा by change in amount of solvent. तो यहाँ आपने एग्जांपल देखा कि पॉलीमर बॉल्स जो थी वो जब शुरुआत में कोई सॉल्वेंट सॉल्वेंट वहाँ प्रेजेंट नहीं था तब तो वो सॉलिड स्टेट में थी। जैसे जैसे सॉल्वेंट का अमाउंट बढ़ता गया, पहले वो लिक्विड क्रिस्टल स्टेट में कन्वर्ट हुई और उसके बाद फिर वो लिक्विड स्टेट में कन्वर्ट हो गई। तो अभी हम पहले पढ़ेंगे थर्मोट्रॉपिक लिक्विड क्रिस्टल, उसके बाद हम लायोट्रॉपिक लिक्विड क्रिस्टल के एग्जाम्पल पे जाएँगे। थर्मोट्रॉपिक लिक्विड क्रिस्टल दो तरीके के होंगे, कैलामेटिक लिक्विड क्रिस्टल और discotic liquid crystal. Calamitic liquid crystals के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो रॉड शेप्ड होते हैं, ठीक है। डिस्कोटिक लिक्विड क्रिस्टल के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो डिस्क शेप होते हैं। निमेटिक लिक्विड क्रिस्टल, सिमेटिक और कोलेस्ट्रिक लिक्विड क्रिस्टल, ये तीन टाइप हैं कैलामेटिक लिक्विड क्रिस्टल के, और डिस्कोटिक के टाइप हैं discotic nematic and discotic columnar. तो ये क्लासिफिकेशन एक बार ड्रॉ कर लेते हैं पहले। उसके बाद अब थर्मोट्रॉपिक लिक्विड क्रिस्टल के बारे में अभी हमने थोड़ी देर पहले ही बताया था कि यहाँ फ़ेज़ ट्रांजिशन होगा विद चेंज इन टेम्परेचर। तो ये दो टाइप के होंगे, कैलामेटिक लिक्विड क्रिस्टल जहाँ रॉड शेप मॉलिक्यूल हैं जिसके एग्जांपल निमेटिक, सिमेटिक और कोलेस्ट्रिक हैं, डिस्कोटिक लिक्विड क्रिस्टल जिसके एग्जांपल डिस्कोटिक निमेटिक और डिस्कोटिक कॉल्यूमिनर। तो इतना हम पिछले स्लाइड में डिस्कस कर ही चुके हैं।
Liquid Crystals में पहले निमेटिक Liquid Crystal की बात करते हैं। तो निमेटिक वर्ड जो है ये ग्रीक वर्ड से लिया गया है निमोस, जिसका मतलब होता है थ्रेड लाइक, ठीक है। तो ये थ्रेड लाइक मॉलिक्यूल्स हैं, इलोंगेटेड शेप्ड हैं, जैसा अभी थोड़ी देर पहले बात की थी, जितने भी कैलामेटिक Liquid Crystals हैं वो इलोंगेटेड शेप्ड होते हैं और यहाँ मॉलिक्यूल एक दूसरे के नियरली पैरेलल हैं, यानी अप्रोक्सीमेटली एक दूसरे के पैरेलल प्रेजेंट होते हैं। Molecules have no positional order but some orientational order is present. अब यहाँ पे आप समझिए, सॉलिड्स के अंदर पोजिशनल ऑर्डर भी फिक्स होता है और ओरिएंटेशनल ऑर्डर भी फिक्स होता है, ठीक है। सॉलिड जितने भी मटेरियल्स हैं उन सॉलिड्स के अंदर पोजिशनल ऑर्डर भी फिक्स है, ओरिएंटेशनल ऑर्डर भी फिक्स है, लेकिन लिक्विड के अंदर ना तो पोजिशनल ऑर्डर है ना ही ओरिएंटेशनल ऑर्डर है। तो इन पोजिशनल ऑर्डर और ओरिएंटेशनल ऑर्डर को समझने की हम कोशिश करते हैं। हम जब अपनी क्लासरूम में बैठे होते हैं तो हम सभी लोग एक बेंचेस के थ्रू बैठे हुए हैं, यानी जैसे बेंच लगी हुई है तो फर्स्ट रो के अंदर जो स्टूडेंट बैठे हुए हैं वो इजीली विजिबल हैं, that is position, first row, second row, third row, इस तरह से हमारा पोजिशनल ऑर्डर पूरी तरह से फिक्स है। लेकिन अगर हम अपनी लैब के अंदर जाकर देखें, केमिस्ट्री लैब में अगर हमसे कहा जाए कि सभी लोग आगे आके खड़े हो जाइए और आप लोग क्या करते हैं, एक सेमी सर्कल बनाते हैं। अब उस सेमी सर्कल में सभी लोग रैंडमली खड़े हुए हैं, यानी first row, second row, third row जैसा कोई भी विजुलाइज नहीं होता है, ठीक है। और सभी लोग रैंडम खड़े हुए हैं, कोई बीच में खड़ा हुआ है तो उसका यही नहीं पता है कि फर्स्ट रो में आ रहा है या सेकंड रो में आ रहा है, ठीक है। तो पोजिशनल ऑर्डर पूरी तरह से फिक्स है क्लासरूम के अंदर, जहाँ सारे मॉलिक्यूल अपनी अपनी रो के अंदर प्रेजेंट हैं, और लैब के अंदर वो पोजिशनल ऑर्डर डिस्टर्ब हो चुका है। अब ओरिएंटेशनल ऑर्डर, ओरिएंटेशनल ऑर्डर अगर आपकी क्लास चल रही है तो सभी स्टूडेंट का ओरिएंटेशन कहाँ होता है, टुवर्ड्स ब्लैक बोर्ड, सभी लोग ब्लैक बोर्ड की तरफ ही देख रहे होते हैं। लेकिन अगर लंच टाइम हो जाए या रेसेस टाइम हो जाए तो आप लोग क्या करते हैं, कोई अपने फ्रेंड से बात करने के लिए पीछे मुंह करके बैठ जाएगा, कोई साइड बाय साइड बैठ जाएगा, तो उसे हम कहते हैं चेंज इन ओरिएंटेशनल ऑर्डर। तो जैसा अभी हम मॉलिक्यूल देख रहे थे, वाटर के मॉलिक्यूल पे हम एक बार फिर से जाते हैं। किसी भी सॉलिड के अंदर देखेंगे तो वहां पे हमारा जो पोजिशनल ऑर्डर है वो भी फिक्स है और ओरिएंटेशनल ऑर्डर भी फिक्स है। ये ओरिएंटेशनल ऑर्डर है क्योंकि सभी लोग अप, सभी मॉलिक्यूल अपराइट हैं, ठीक है। ये ओरिएंटेशनल ऑर्डर हो गया और पोजिशनल ऑर्डर हो गया कि ये first row, second row, third row इस तरह से प्रेजेंट है। लिक्विड के अंदर ना तो पोजिशनल ऑर्डर प्रेजेंट है, क्योंकि अब इस मॉलिक्यूल को अगर आप देखें तो या तो इधर दिखाई दे रहा है या इधर दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे पोजिशनल ऑर्डर भी डिस्टर्ब हो चुका है और ओरिएंटेशन भी सभी का सेम नहीं है। यहाँ पे आप लिक्विड क्रिस्टल में ओरिएंटेशनल ऑर्डर कुछ प्रेजेंट है और कुछ पोजिशनल ऑर्डर भी प्रेजेंट है। यानी ऐसा तो नहीं है जैसे सॉलिड के अंदर सारे के सारे मॉलिक्यूल सेम ही हाइट पे एंड हो रहे हैं, ठीक है? लेकिन यहाँ लिक्विड क्रिस्टल के अंदर रैंडमली वो मॉलिक्यूल प्रेजेंट है, यानी कुछ तो पोजिशनल ऑर्डर अभी भी है, कुछ ओरिएंटेशनल ऑर्डर अभी भी प्रेजेंट है, ठीक है? ऐसा लिक्विड क्रिस्टल के अंदर होगा। तो अभी हम निमेटिक लिक्विड क्रिस्टल की बात कर रहे हैं। तो निमेटिक Liquid Crystals के अंदर हमने लिखा there is no positional order but some orientational order is present यानी मॉलिक्यूल्स जो हैं वो ओरिएंटेशनल ऑर्डर तो उनका प्रेजेंट है, लेकिन उनका पोजिशनल ऑर्डर बिल्कुल भी प्रेजेंट नहीं है। ठीक है? They possess near normal flow behaviour similar to liquid state जैसे लिक्विड फ्लो करते हैं सेम ऐसे ही ये फ्लो कर सकते हैं, लेकिन इनकी एक प्रॉपर्टी है कि जैसे ही हम एक एक्सटर्नल मैग्नेटिक फ़ील्ड या इलेक्ट्रिक फ़ील्ड हम इसके ऊपर अप्लाई करते हैं तो ये अपने आप को अलाइन कर सकते हैं, ठीक है? यूज़ इन मेकिंग एलसीडीज इनका यूज़ इसी प्रॉपर्टी की वजह से एलसीडीज बनाने में होता है। आपको याद आ रहा होगा लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले एलसीडी का फुल फॉर्म होता है और उनको बनाने में यही Liquid Crystals यूज़ होते हैं। लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले काम कैसे करता है, ये हम अभी लास्ट में, इस लेक्चर के लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे। एग्जाम्पल्स इसके होंगे साइनोबिसफिनाइल्स, जैसे यहाँ पे बाईफिनाइल ग्रुप हो गया, दो बेंजीन रिंग दिखाई दे रहे हैं और साइनो मतलब यहाँ पे एक साइनाइड ग्रुप जुड़ा हुआ है। तो साइनोबिसफिनाइल यहाँ तक का मॉलिक्यूल है, दो फिनाइल ग्रुप और एक साइनाइड। इधर यहाँ पे C five H eleven कोई भी एक अल्काइल ग्रुप ऐड कर दिया है, तो अलग-अलग कंपनीज़ जो एलसीडीज बनाती हैं तो वो क्योंकि पेटेंटेड होता है लिक्विड क्रिस्टल बनाने का, तो मैक्सिमम जो कंपनीज़ हैं वो इसी सी फाइव एच इलेवन की जगह पे कोई भी अल्काइल ग्रुप यूज़ कर लेते हैं और एक नया कंपाउंड बन जाता है। तो ये साइनोबिसफिनाइल्स जो हैं ये लिक्विड क्रिस्टल स्टेट पर रहते हैं 20 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर, ठीक है। निमेटिक लिक्विड क्रिस्टल कब से बने रहेंगे? 20 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर और 74 डिग्री सेंटीग्रेड तक, ठीक है। ये मॉलिक्यूल 20 डिग्री सेंटीग्रेड से 74 डिग्री सेंटीग्रेड तक लिक्विड क्रिस्टल रहता है, 20 से नीचे सॉलिड में आ जाएगा और 74 से ऊपर लिक्विड में आ जाएगा, ठीक है। तो निमेटिक Liquid Crystal के अंदर मॉलिक्यूल एलोंगेटेड शेप्ड यानी रॉड शेप्ड हैं और एक दूसरे के लगभग पैरेलल होते हैं। यहाँ पोजिशनल ऑर्डर डिस्टर्ब हो चुका है, लेकिन ओरिएंटेशनल ऑर्डर प्रेजेंट है। इसे हम अभी नेक्स्ट स्लाइड के अंदर देखेंगे। They possess flow behaviour like liquid. ये लिक्विड की तरह फ्लो कर सकते हैं, लेकिन अपने आप को इलेक्ट्रिक या मैग्नेटिक फील्ड के प्रेजेंस में अपने आप को अलाइन भी कर सकते हैं। आपने देखा होगा कि एलसीडी आपके कैलकुलेटर में प्रेजेंट होती है, जो नॉर्मल कैलकुलेटर हम यूज करते हैं क्लासरूम में, तो उस कैलकुलेटर को अगर आप ऑन करके हल्का सा प्रेस करके देखें कॉर्नर से, तो आप देखते हैं जैसे वाटर लाइक फ्लो होता रहता है, यानी ऐसे लगता है कि जैसे वेव्स जैसी वहाँ पे बह रही हैं। लेकिन जैसे ही आप कोई भी एक नंबर प्रेस करते हैं, फॉर एग्जांपल आपने एट नंबर प्रेस किया, तो कुछ Liquid Crystals वहाँ पे केवल आपके ब्लैक एंड व्हाइट एलसीडी में ब्लैक कलर के Liquid Crystals हैं, तो जो Liquid Crystals एट नंबर बनाने के लिए यूज हो रहे हैं वो लिक्विड क्रिस्टल ऊपर आ जाते हैं और बाकी के Liquid Crystals नीचे रहते हैं। अब अगर आप उसी एट नंबर को नंबर टू कर दें तो साइड के जो दो Liquid Crystals हैं, जो Liquid Crystals बनाने के लिए वहाँ पे यूज हो रहे हैं, वो नीचे चले जाते हैं और टू नंबर हमें दिखाई देना शुरू हो जाता है। अगर क्लासरूम में हम होते तो बोर्ड पे हम इसे प्रेजेंट कर सकते थे, यानी आप ऐसे देख सकते हैं जैसे एट नंबर आता है तो ऐसे बन के आता है, ठीक है। अब जैसे ही आपने इस एट नंबर को बनाने के लिए जितने भी ब्लैक कलर के Liquid Crystals हैं वो वहाँ ऊपर की तरफ आ जाते हैं, लेकिन अब अगर आपने नंबर टू प्रेस कर दिया तो नंबर टू प्रेस करते ही ये जो Liquid Crystals हैं ये नीचे चले जाएँगे और ये Liquid Crystals जो हैं ये नीचे चले जाएँगे। अब ये जो नंबर है ये कुछ ऐसे टू के शेप में हमें दिखाई देना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो क्योंकि ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड, हम जिस तरह से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड देंगे उस तरह से ही लिक्विड क्रिस्टल अपने आप को अलाइन कर लेंगे। तो जब इनसे कहा जाएगा टू नंबर प्रेस करेंगे तो ये टू डिस्प्ले होगा और अगर थ्री प्रेस करेंगे तो थ्री नंबर डिस्प्ले हो जाएगा। इसलिए इनका यूज एलसीडी बनाने में होता है। तो यहाँ आप इमेज में देख पा रहे हैं मॉलिक्यूल्स जो हैं वो एक दूसरे के पैरेलल तो दिखाई दे रहे हैं, लेकिन यहाँ पे पोजिशनल ऑर्डर जो है वो पूरी तरह से डिस्टर्ब हो चुका है। यानी अगर हम इस मॉलिक्यूल की बात करें तो ये मॉलिक्यूल ये नहीं दिखाई दे रहा है कि सेकंड रो में है या थर्ड रो के अंदर आ चुका है। तो ओरिएंटेशनल ऑर्डर यहाँ प्रेजेंट है लेकिन पोजिशनल ऑर्डर प्रेजेंट नहीं है। No positional order but orientational order is present. Next है सिमेटिक लिक्विड क्रिस्टल। तो सिमेटिक Liquid Crystals में सिमेटिक वर्ड लिया गया है फ्रॉम सोप। तो इनको सिमेटिक लिक्विड क्रिस्टल क्यों कहते हैं? क्योंकि इनके अंदर जो टेक्सचर होता है वो सोप लाइक टेक्सचर होता है। यानी जैसे साबुन को अगर आप देखें कि सोप डिस्क जो होती है साबुनदानी में, जब नहा के साबुन रखा छोड़ देते हैं तो नेक्स्ट डे आते हैं तो नीचे कुछ साबुन गल के रखा होता है, यानी जो साबुन थोड़ा सा वेस्ट की फॉर्म में पड़ा रह गया है तो उसे हम बोल रहे हैं सोप लाइक टेक्सचर। तो उसको आप अगर देखें तो वो काफी स्लिपरी होता है और एक लिक्विड क्रिस्टल यानी हेजी लिक्विड के फॉर्म में होता है, तो उससे हम कंपेयर कर रहे हैं क्योंकि इनका टेक्सचर भी उसी तरह से जो बॉटम में साबुन बचा हुआ रह जाता है गला हुआ, उसके जैसा ही दिखाई देता है, इसलिए हम इन्हें सिमेटिक लिक्विड क्रिस्टल बोल रहे हैं। यहाँ भी मॉलिक्यूल एलोंगेटेड शेप्ड है, लेकिन पैरेलल टू ईच अदर नहीं है। वहाँ देख रहे होंगे निमेटिक में, वहाँ पे पैरेलल टू ईच अदर था, यहाँ पे पैरेलल टू ईच अदर नहीं है। ठीक है, यहाँ तो पहले तो पैरेलल आ रहे थे, अब ये थोड़ा सा इनका एंगल भी चेंज हो गया है। There is some positional order as well as some orientational order is present. वहाँ पे पोजिशनल ऑर्डर पूरी तरह से डिस्टर्ब हो गया था, लेकिन यहाँ पे आप देखें तो पोजिशनल ऑर्डर को देखने के लिए दो लेयर ऑफ मॉलिक्यूल हैं, उनके बीच में थोड़ा स्पेस बचा हुआ है। ठीक है, तो इसका मतलब मैं इजीली देख सकता हूं कि ये मॉलिक्यूल वैसे तो नीचे की तरफ स्लाइड होके आ रहा है, लेकिन मैं इसमें डाउटफुल नहीं हूं कि ये फर्स्ट रो के अंदर है या सेकंड रो के अंदर है। तो यहाँ पे पोजिशनल ऑर्डर भी प्रेजेंट है और ओरिएंटेशनल ऑर्डर भी प्रेजेंट है। They do not possess flow behaviour, इनके अंदर फ्लो बिहेवियर नहीं होता है जैसा निमेटिक लिक्विड क्रिस्टल के अंदर होता है, और इनका यूज लुब्रिकेंट की तरह होता है। They are used as lubricant. अब यहाँ पे जो एग्जाम्पल है वो है फोर मिथॉक्सी सिनेमिक एसिड। तो सिनेमिक एसिड का एग्जाम्पल ये है, ये सिनेमिक एसिड है, ठीक है, this is cinnamic acid. अब इस पे फोर्थ ग्रुप पे one two three four, fourth carbon पे हमने मिथॉक्सी ग्रुप जोड़ दिया है, O C C S three group जोड़ दिया है, तो इसे हम कहेंगे फोर मिथॉक्सी सिनेमिक एसिड। अब ये जो मॉलिक्यूल है ये सिमेटिक लिक्विड क्रिस्टल बनता है बिलो 83 डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक है, जब इसका टेम्परेचर 83 डिग्री सेंटीग्रेड के कम होता है तो ये सिमेटिक लिक्विड क्रिस्टल स्टेट में रहता है। 83 से 109 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में ये निमेटिक लिक्विड क्रिस्टल में कन्वर्ट हो जाता है और 109 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर ये आइसोट्रॉपिक लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे दोनों इमेजेस को मैं अभी कंपेयर करके भी दिखाऊँगा। यहाँ पे जो मॉलिक्यूल्स हैं वो एक अलग बीच में स्पेस दिखाई दे रहा है और हम उन्हें एक अलग पोजीशन देख सकते हैं कि इनके अंदर एक पोजिशनल ऑर्डर प्रेजेंट है। ठीक है, तो यहाँ आप दोनों को कंपेयर कर सकते हैं। निमेटिक लिक्विड क्रिस्टल नीमोस मतलब थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है, इनका सोप लाइक स्ट्रक्चर है, दोनों के एलोंगेटेड शेप मॉलिक्यूल हैं, लेकिन यहाँ पे मॉलिक्यूल पैरेलल हैं, यहाँ पे molecule parallel to each other नहीं है। यहाँ नो पोजिशनल ऑर्डर है, यहाँ पे सम पोजिशनल ऑर्डर और सम ओरिएंटेशनल ऑर्डर प्रेजेंट है, यहाँ पे केवल ओरिएंटेशनल ऑर्डर प्रेजेंट है। ये फ्लो कर सकते हैं लिक्विड जैसे, लेकिन ये फ्लो नहीं कर सकते हैं, do not possess इनका यूज़ एलसीडी बनाने में होता है, इनका यूज़ एज लुब्रिकेंट होता है। तो यहाँ इमेज में आप देख पा रहे हैं दोनों को कंपेयर करके, यहाँ पे कोई भी पोजिशनल ऑर्डर नहीं है, यहाँ पे पोजिशनल ऑर्डर प्रेजेंट है। इन इमेजेस में आप ओरिएंटेशनल ऑर्डर भी देख पा रहे हैं, इनका सभी का ओरिएंटेशनल अपराइट है, लेकिन यहाँ ओरिएंटेशनल थोड़ा सा चेंज हो रहा है, यानी किसी का इस तरह से है, किसी का इस तरह से है, ओरिएंटेशनल ऑर्डर यहाँ पे डिस्टर्ब हो रखा है। ठीक है, एग्जाम्पल सेम। तो आप लोग अगर कंपेरिजन के फॉर्म में लिखना चाहें अपनी कॉपी में तो कंपेरिजन के फॉर्म में लिख सकते हैं, अगर आप सीधे एक टॉपिक के फॉर्म में लिखना चाहें तो टॉपिक के फॉर्म में भी लिख सकते हैं। तो थर्मोट्रॉपिक लिक्विड क्रिस्टल दो तरीके के थे, एक तो calamitic liquid crystal, discotic liquid crystal. Calamitic liquid crystal के टाइप थे निमेटिक, सिमेटिक एंड कोलेस्ट्रिक। ठीक है, तो nematic and nematic liquid crystal हमने पढ़े हैं। नेक्स्ट है हमारा कोलेस्ट्रिक लिक्विड क्रिस्टल। तो जैसा नाम से समझ में आ रहा है, ये लिक्विड क्रिस्टल कोलेस्ट्रॉल डेरिवेटिव्स में सबसे पहले फाइंड आउट किए गए थे। कोलेस्ट्रॉल वही है जिसके लिए हम ब्लेम करते हैं कि मैं मोटा हो रहा हूं तो कोलेस्ट्रॉल की वजह से हो रहा हूं, या हार्ट से रिलेटेड जो प्रॉब्लम है उनके लिए भी कोलेस्ट्रॉल ही रेस्पॉन्सिबल होता है। ये कोलेस्ट्रॉल का मॉलिक्यूल है, काफी बल्कि मॉलिक्यूल आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, लेकिन इस मॉलिक्यूल को हमें ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है एग्जाम में। आप अगर नाम याद रख सकते हैं एग्जाम्पल का तो वेल एंड गुड, अगर नहीं भी याद रख पाते हैं तो आप बिना एग्जाम्पल लिखे भी अपना आंसर अटेम्प्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले ये जो लिक्विड क्रिस्टल थे, कोलेस्ट्रिक लिक्विड क्रिस्टल, इन्हें कोलेस्ट्रॉल डेरिवेटिव्स में देखा गया और ये ऐसे मॉलिक्यूल्स में दिखाई देता है जहां कायरल मॉलिक्यूल प्रेजेंट हो। आप लोगों ने ऑप्टिकल आइसोमर्स पढ़ा है तो वहां पे कायरल कार्बन एटम पढ़ा होगा। कायरल कार्बन एटम कौन सा होता है? जिसकी चारों वैलेंसी अलग अलग फंक्शनल ग्रुप से सेटिस्फाइड हो, A B C and D. ऐसा कार्बन जिसकी चारों वैलेंसी अलग अलग फंक्शनल ग्रुप से सेटिस्फाइड हो उसे हम कायरल कार्बन एटम बोलते हैं। ठीक है, तो ये जो कोलेस्ट्रिक लिक्विड क्रिस्टल की प्रॉपर्टी है ये केवल ऐसे मॉलिक्यूल में मिलती है जहां पे कायरल कार्बन एटम प्रेजेंट हो। यहाँ क्या होता है कि मॉलिक्यूल्स के अंदर ट्विस्टिंग होता है परपेंडिकुलर टू the director. ठीक है, सबसे पहली चीज यहाँ भी जो मॉलिक्यूल्स हैं वो रॉड शेप्ड ही हैं, जैसे अभी तक हम इलोंगेटेड शेप मॉलिक्यूल देख रहे थे, सेम ऐसे ही मॉलिक्यूल रॉड शेप्ड हैं, लेकिन यहाँ जो मॉलिक्यूल्स हैं they show the twisting of molecule. यहाँ आप अगर देख रहे होंगे तो एक, दो, तीन, चार, पांच और छह, छह अलग-अलग लाइन लगी हुई है, लाइन बनी हुई है। एक्चुअल में ये केवल एक ही मॉलिक्यूल का रिप्रेजेंटेशन है, एक ही लेयर ऑफ मॉलिक्यूल का रिप्रेजेंटेशन है जो अपने बॉन्ड एक्सिस पे, बॉन्ड एक्सिस बोलते हैं जो सेंटर ऑफ द मॉलिक्यूल से होके जा रही है, उस बॉन्ड एक्सिस पे रोटेशन शो करता है। ठीक है, तो अभी नेक्स्ट इमेज में हम इसे समझ पाएंगे थोड़ा सा। Used in making digital thermometer. अब आप यहाँ पे एक नेक्स्ट इमेज पे पहुँचता हूँ, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे। जैसे ये एक मॉलिक्यूल बना हुआ है, यहाँ पे जितने भी मॉलिक्यूल्स थे वो सभी इस 180 डिग्री के एंगल पे प्रेजेंट थे। थोड़ा सा रोटेशन किया तो उन्होंने इस तरह से रोटेट हो गए अपने आप को, फिर और थोड़ा रोटेट किया, फिर और थोड़ा रोटेट किया, ठीक है, फिर और थोड़ा रोटेट कर दिया। यानी ये जो पोजीशन थी, इस पोजीशन से इस पोजीशन तक अभी रोटेशन कितना हो चुका है, 180 डिग्री का, ठीक है। तो एक्चुअल में यहाँ जो आप इमेज देख रहे हो ये भी केवल एक ही मॉलिक्यूल की है, ये भी धीरे धीरे करके रोटेट करते करते यहाँ पे रोटेशन कितना दिखाई दे रहा है, अप्रोक्सीमेटली 90 डिग्री एंगल का। तो जब ये रोटेशन टोटल 360 डिग्री हो जाता है, जब ये रोटेशन पूरा 360 डिग्री हो जाता है तो उसे हम बोलते हैं ए पिच। यानी अभी 180 डिग्री हुआ है, जहाँ से परपेंडिकुलर थे, इनको अगर हम ऐसे रोटेट करते हुए लाए 180 डिग्री अभी रोटेशन हुआ है, इसे एक और बार 180 डिग्री रोटेट होना होगा, तब जाके टोटल 360 डिग्री का रोटेशन होगा, ठीक है। तो जब ये 360 डिग्री का रोटेशन कर देता है तो उसे हम बोलते हैं पिच, ठीक है। तो इन मॉलिक्यूल्स के अंदर इस तरह से रोटेशन होता रहता है अलोंग the bond axis. अब ये यूज्ड इन डिजिटल थर्मोमीटर कैसे करते हैं, इस पिच के चेंज होने की वजह से, जैसे ही टेम्परेचर चेंज होता है ऐसे ही उसका पिच चेंज होता है, यानी रेट ऑफ रोटेशन चेंज हो जाता है। उस रोटेशन के रेट को हम रीड करते हैं। आपने देखा होगा कि पहले थर्मोमीटर के अंदर मरकरी भरा रहता था, लेकिन आजकल कुछ व्हाइट कलर के डिजिटल थर्मोमीटर आने शुरू हो गए हैं, जिनके अंदर एलसीडी तो लगी हुई है जिसपे डिस्प्ले दिख रहा है कितना थर्मोमीटर में टेम्परेचर आ रहा है। वो डिस्प्ले किसका बना हुआ है, न्यूमेटिक Liquid Crystal का। लेकिन वहाँ मरकरी से हम टेम्परेचर नहीं कैलकुलेट कर रहे हैं, वहाँ जो टेम्परेचर सेंसिटिव मटेरियल हमने फिल किया गया है वो कोलेस्ट्रिक लिक्विड क्रिस्टल है, जो एक्चुअल में इस पिच को यानी इस रोटेशन होने के टाइम को चेंज होता है, जैसे ही थोड़ा भी टेम्परेचर चेंज होता है और उसको रीड करके वो डिस्प्ले दिखाता है कि आपके बॉडी का टेम्परेचर कितना है। तो डिजिटल थर्मोमीटर इसी तरीके से काम करता है। तो यहाँ पे आपको बताया कि यहाँ मॉलिक्यूल इस तरह से रोटेट करता है। तो ये जो स्ट्रक्चर है, ये डायग्राम आप नहीं बना पाएँगे इजीली, तो आप इस तरह से एक ब्लॉक के फॉर्म में, एक सर्कल के फॉर्म में वहाँ पे अलग-अलग ये इस तरह से डायग्राम दिखा सकते हैं। तो कैलामेटिक लिक्विड क्रिस्टल तीन तरीके के हैं, निमेटिक, सिमेटिक और कोलेस्ट्रिक। तो निमेटिक के अंदर no positional order but orientational order is present. Nematic के अंदर पोजिशनल ऑर्डर भी है और ओरिएंटेशनल ऑर्डर थोड़ा सा डिस्टर्ब हुआ है, ये इमेज थोड़ा सा चेंज हो चुका है, ठीक है। कोलेस्ट्रिक लिक्विड क्रिस्टल के अंदर बॉन्ड एक्सिस के अलोंग रोटेशन दिखाई देता है, तो यहाँ भी आप देख रहे हैं 180 डिग्री का रोटेशन हमें दिख रहा है।
नेक्स्ट है discotic liquid crystal. Discotic liquid crystals के अंदर मॉलिक्यूल्स जो हैं they are disc shape. तो जैसा आप यहाँ पे एक मॉलिक्यूल देख पा रहे हैं, ये डिस्क शेप मॉलिक्यूल्स हैं, प्लेट लाइक मॉलिक्यूल्स हैं। तो ट्राईफिनाइलिन बेस्ड तीन फिनाइल ग्रुप हैं, वन टू एंड थ्री। तो एक्चुअल में तो तीन ही बेंजीन जुड़े हुए हैं, ये तीनों बेंजीन एक दूसरे से सिंगल बॉन्ड के थ्रू जुड़ा हुआ है, तो उसके बेसिस पे ऐसा लगता है जैसे कि फोर्थ बेंजीन रिंग और बन गया है, लेकिन एक्चुअल में ये केवल ट्राईफिनाइलिन ही है और आर कोई भी एल्काइल ग्रुप हम जोड़ के, तो अभी आप देख पा रहे होंगे ये जो मॉलिक्यूल है ये कॉइन शेप या प्लेट लाइक स्ट्रक्चर जैसा दिखाई दे रहा होगा और इसका रिप्रेजेंटेशन हम ऐसे दिखा देते हैं। अब जो डिस्कोटिक Liquid Crystals हैं ये दो तरीके के होते हैं, डिस्कोटिक निमेटिक, ठीक है। डिस्कोटिक निमेटिक, जैसा अभी हम निमेटिक वर्ड यूज कर रहे थे, निमेटिक का मतलब होता है वहाँ पे पोजिशनल ऑर्डर डिस्टर्ब हो चुका हो। तो इसको बनाने के लिए हम क्या करेंगे, फॉर एग्जांपल मैंने कॉइन लाइक स्ट्रक्चर कहा तो मैं आपके पास आता हूं, अपने हाथ में बहुत सारे कॉइन लेकर आता हूं और आपके टेबल पे ऐसे ही रख देता हूं, यानी वो ऐसे ही मॉलिक्यूल रैंडमली अरेंज हैं like slack of coin, slack बोलते हैं ऐसे ही लूजली अरेंज्ड को। तो कुछ ऐसे स्ट्रक्चर बनेगा, यानी बहुत सारे कॉइन लाया और ऐसे ही आपके टेबल पे रख दिए जो रैंडमली प्रेजेंट हैं, यानी कोई भी रेगुलर अरेंजमेंट उनका नहीं है। डिस्कोटिक कॉल्यूमनर, कॉल्यूमनर के अंदर क्या होगा कि मॉलिक्यूल्स जो हैं उन्हें आपने क्या किया, अब उन कॉइन्स को लिया और हेक्सागोनल कॉलम के फॉर्म में अरेंज करना शुरू कर दिया, यानी पहले इस तरह से छह, छह मॉल कॉइन रखे, उसके ऊपर और रखते हुए चले गए, तो इस तरह से हेक्सागोनल एक कॉलम का शेप ये मॉलिक्यूल ले लेते हैं, तो उसे हम बोलते हैं डिस्कोटिक कॉल्यूमनर। ठीक है, तो डिस्कोटिक निमेटिक के अंदर क्या था, ऐसे ही लूजली अरेंज थे मॉलिक्यूल्स, और डिस्कोटिक कॉल्यूमनर के अंदर मॉलिक्यूल्स ने अपने आप को hexagonal slack of coin, stack of coin में, हेक्सागोनल स्टैक ऑफ कॉइन के अंदर अरेंज कर लिया। जैसे हम लोग कैरम खेलते हैं तो उसके पहले जो भी चिप्स होती हैं उन सभी को हम इस तरह से हेक्सागोनल कॉलम के फॉर्म में अरेंज करते हैं, तो उसे हम बोलते हैं स्टैक ऑफ कॉइन। ठीक है, तो डिस्कोटिक Liquid Crystal दो तरह के हैं, डिस्कोटिक निमेटिक जो लूजली अरेंज होते हैं और डिस्कोटिक कॉलमनर जो हेक्सागोनल कॉलम की फॉर्म में अरेंज होते हैं। इनका यूज फोटोवोल्टिक डिवाइसेज में होता है। जैसा मैंने बताया था कि ऑर्गेनिक सोलर पैनल्स भी बनाए जा रहे हैं, तो ऑर्गेनिक सोलर सेल्स बनाने के लिए हम लोग जो पॉलीमर्स हैं, कंडक्टिंग पॉलीमर्स, उनको यूज करते हैं। इनकी भी कंडक्टिविटी सेम ऐसे ही होती है जैसे कंडक्टिंग पॉलीमर की होती है। लेकिन इनके अंदर एक और एडवांटेज है कि इनके अंदर सेल्फ हीलिंग प्रॉपर्टी है, यानी अगर वहाँ पे कुछ डैमेज हो जाए इन पॉलीमर के स्ट्रक्चर में, सॉरी इन Liquid Crystals के स्ट्रक्चर में कुछ डैमेज हो जाए तो ये अपने आप से उस मॉलिक्यूल को करेक्ट भी कर सकते हैं। यानी आसपास में वाटर के कांटेक्ट में आएगा, वाटर के साथ रिएक्ट करके अगर कोई बॉन्ड ब्रेक हो गया है तो हाइड्रोजन इस तरह से उसे सेल्फ हील कर सकता है, ऐसी इनकी प्रॉपर्टी होती है। तो इस सेल्फ हीलिंग प्रॉपर्टी की वजह से इन फोटोवोल्टिक डिवाइसेज की थोड़ी लाइफ इंक्रीज हो जाती है। तो अभी इसका बहुत ज्यादा यूज नहीं हो रहा है, केवल कुछ रिसर्च पेपर्स मुझे मिले थे जिनके अंदर इनका यूज अभी किया जाने लगा है। आगे फ्यूचर में और कितना यूज होता है उसको हम फर्दर देख पाएँगे। तो डिस्कोटिक निमेटिक Liquid Crystals को आप इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, कॉइन लाइक स्ट्रक्चर, और डिस्कोटिक कॉलमिनर को हेक्सागोनल कॉलम के फॉर्म में अरेंज करके आप दिखा सकते हैं। नेक्स्ट है लायोट्रॉपिक लिक्विड क्रिस्टल। तो लायोट्रॉपिक लिक्विड क्रिस्टल के अंदर बताया था कि यहाँ पे फेज ट्रांजिशन होगा, वो होगा with change in amount of solvent, और इसके बेसिस पे ये दो तरीके के हो सकते हैं, जहाँ पे लायोफिलिक पार्ट हो और जहाँ पे लायोफोबिक हो। ठीक है, लायोट्रॉपिक लिक्विड क्रिस्टल दो तरह के हो सकते हैं, लायोफिलिक और लायोफोबिक। लायोफिलिक का एग्जांपल हो गया जैसे सॉल्वेंट अट्रैक्टिंग, अभी पॉलीमर बॉल्स के हम एग्जांपल ले रहे थे, वो सॉल्वेंट को अट्रैक्ट करते हैं। दूसरा लायोफोबिक, लायोफोबिक का एग्जांपल जैसे सोप वाटर मिक्सचर आपने देखा होगा, माइसेल का फॉर्मेशन होता है। तो माइसेल दो तरह का होता है, इनवर्स मिसेल और नॉर्मल मिसेल। इनवर्स मिसेल के अंदर क्या होता है, जो हाइड्रोफिलिक पार्ट है वो अंदर की तरफ रहता है और हाइड्रोफोबिक पार्ट बाहर की तरफ रहता है, और ऐसा तब बनता है जब हम उसे एक ऑर्गेनिक सॉल्वेंट के अंदर डिजोल्व करें, तो उसे हम इनवर्स मिसेल बोलते हैं। ठीक है, हाइड्रोफिलिक पार्ट तब बाहर रहता है जब हम सोप को वाटर के अंदर मिक्स करें। तो जो लायोट्रॉपिक लिक्विड क्रिस्टल हैं उनके अंदर या तो वो लायोफिलिक होंगे या लायोफोबिक होंगे, या जिसके अंदर दोनों एंड एक साथ प्रेजेंट हो, उसका एग्जाम्पल है मैसिल, जिसके अंदर लायोफिलिक और लायोफोबिक दोनों पार्ट प्रेजेंट होते हैं। जब हम उसे वाटर के अंदर मिक्स करते हैं तो लायोफिलिक पार्ट बाहर की तरफ आ जाता है, जब हम किसी ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में मिक्स करते हैं तो लायोफोबिक पार्ट बाहर की तरफ आ जाता है। ठीक है, तो इस तरह से लायोट्रॉपिक लिक्विड क्रिस्टल्स जो हैं वो लायोफिलिक भी हो सकते हैं, लायोफोबिक भी हो सकते हैं, ठीक है, और माइसिल भी हो सकते हैं जिसके अंदर दोनों पार्ट एक साथ प्रेजेंट हो।
एप्लीकेशन Liquid Crystals के इन मेकिंग एलसीडीज पहले डिस्कस कर चुके हैं। किसका यूज होता है? निमेटिक लिक्विड क्रिस्टल का यूज एलसीडी बनाने में होता है। लिक्विड क्रिस्टल थर्मोमीटर बनाने में, डिजिटल थर्मोमीटर जो बनाए जाते हैं उनको बनाने में Liquid Crystals का यूज होता है। कौन से? कोलेस्ट्रिक Liquid Crystals का। नेक्स्ट है लुब्रिकेंट। लुब्रिकेंट की तरह कौन से लिक्विड क्रिस्टल यूज होते हैं? सिमेटिक लिक्विड क्रिस्टल, ठीक है, क्योंकि वो टेक्सचर उनका थोड़ा सोप लाइक होता है तो उनको एज लुब्रिकेंट यूज किया जाता है, ठीक है। तो एलसीडी की तरह निमेटिक, थर्मोमीटर में कोलेस्ट्रिक और सिमेटिक का यूज एज लुब्रिकेंट। अब यहाँ पे दिया है in detection of hot point in micro circuit, again हमें यहाँ पे टेम्परेचर वेरिएशन देखना है, तो कौन सा लिक्विड क्रिस्टल यूज होगा? कोलेस्ट्रिक लिक्विड क्रिस्टल, ठीक है। तो ये कुछ क्विज के क्वेश्चंस हैं। What are liquid crystalline phase? It is the distinct phase observed between crystalline solid and isotropic liquid. Liquid crystals are of two types, thermotropic and lyotropic liquid crystal. Which liquid crystals are used in making LCDs? Nematic liquid crystal. Which liquid crystals are used in making digital thermometer? Cholesteric liquid crystal. Which liquid crystals are used as lubricant? Nematic liquid crystals. Calamitic liquid crystals has elongated shaped molecule या rod shaped molecule. Discotic liquid crystals have coin shaped molecule या disc shaped molecule. ठीक है, तो एग्जाम में ये जो टॉपिक है ये बहुत ज्यादा बार पूछा गया है, यानी ऑलमोस्ट हर सेमेस्टर एग्जाम में 10 मार्क्स का एक क्वेश्चन लिक्विड क्रिस्टल से रिलेटेड आता है। तो आप लोग इस टॉपिक को अच्छे से प्रिपेयर कर लेंगे। और मेरा सजेशन ये है कि सभी लोग इस टॉपिक को नोट भी कर लें, नोट्स भी सभी लोग साथ के साथ तैयार करते हुए जाएँ। आप लोगों को नोट्स के लिए जो पीपीटीज हैं, ये पीपीटी इसी फॉर्म में आपके गूगल क्लासरूम पे प्रोवाइड की जा रही है, वहाँ से आप देख के अपने नोट्स बनाते चले जाएँ। साथ ही साथ आपको मैं एक इंफॉर्मेशन देना चाहूँगा, क्योंकि आप लोगों के सेशनल एग्जामिनेशन अभी नहीं हो पा रहे हैं, फर्स्ट सेशनल एग्जाम के बाद सेकंड सेशनल एग्जाम, अभी आप लोग कब वापस आएँगे, कब लॉकडाउन ओपन होगा, तो इसके लिए कॉलेज ने डिसाइड किया है कि हर मॉड्यूल से एक 30 क्वेश्चंस का एमसीक्यू टाइप एक पेपर लिया जाए, एक टेस्ट लिया जाए। उस टेस्ट के जो मार्क्स हैं उनका इम्पैक्ट पड़ेगा on your second sessional marks, ठीक है। तो सभी लोगों को ये कंपलसरी रहेगा, 40 मिनट का ये टेस्ट होगा, टेंथ ऑफ़ अप्रैल को हम उस टेस्ट को लेने वाले हैं और वो जो टेस्ट के लिए एक गूगल सीट आपको मिलेगी, उस सीट में आपको केवल राइट आंसर जो है उसे टिक करना है। फोर्टी मिनट का टाइम मिलेगा, उसी टाइम ड्यूरेशन में आप उसे सबमिट करेंगे और उसके मार्क्स आपको उसी दिन शाम को प्रोवाइड कर दिए जाएँगे कितने मार्क्स आपको मिल रहे हैं, ठीक है? और उन तीन टेस्ट के बेसिस पे ऐसे तीन टेस्ट होंगे, मॉड्यूल नंबर फाइव पॉलीमर के ऊपर, मॉड्यूल नंबर वन जो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है, और मॉड्यूल नंबर टू स्पेक्ट्रोस्कोपी के ऊपर। इन तीनों के मार्क्स का जो एवरेज होगा वो आपका सेकंड सेशनल के फॉर्म में कंसीडर किया जाएगा, ठीक है। चलिए, तो अगर कोई डाउट हो तो आप मुझसे गूगल क्लासरूम पे क्वेश्चन लिख के पूछ सकते हैं। यहाँ सभी लोग म्यूट करके रखे गए हैं। अगर आपको कोई भी डाउट रह गया है या अगर आप नहीं सुन पाए हैं इस लेक्चर को, तो आप लोग थर्टी मिनट्स के बाद यहीं वापस आके इम्पार्टस में ये लेक्चर का रिकॉर्डिंग भी दिखाई देता है, आप उसे वापस से सुन सकते हैं। मेरे को सुनाई दे रहा है कुछ लोग वॉइस is not clear करके लिख रहे हैं, तो वो लोग वॉइस सुन सकते हैं, ठीक है। चलिए, thank you, कल फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। Good bye.